हेलो स्टूडेंट्स, आज डिस्कस करेंगे निदर्शन चयन की विधियां, सैंपलिंग मेथड्स में। निदर्शन चयन की विभिन्न विधियों को दो प्रमुख भागों में बांटा गया है। सैंपलिंग मेथड्स कुल छह हैं। इन छह भागों, इन छह मेथड्स को दो ग्रुप में बांटा गया है, दो भागों में बांटा गया है। तो ये पहला भाग में तीन मेथड्स को और दूसरा भाग में तीन मेथड्स को रखा गया है। पहला भाग में है एक नंबर में साधारण देव निदर्शन या यादृच्छिक विधि, सैंपल रैंडम सैंपलिंग। दूसरा स्तरित निदर्शन, स्ट्रैटिफाइड सैंपलिंग, और तीसरा व्यवस्थित या क्रमबद्ध निदर्शन, सिस्टमेटिक सैंपलिंग। तो ये पहला भाग में ये तीन मेथड्स हुए और दूसरा भाग में मेथड्स नंबर फोर सविचार निदर्शन, जजमेंट और पर्पोजिव सैंपलिंग। पांचवा अभ्यंश निदर्शन, कोटा सैंपलिंग, और छठा सुविधा निदर्शन, कन्वेंस सैंपलिंग। तो ये निदर्शन के ये छह विधियां हैं। इन छह विधियों के द्वारा निदर्शन विधि अपना के डाटा आंकड़ों का अनुसंधान किया जाता है। पहला सिंपल रैंडम सैंपलिंग।
निर्दर्शन की इस प्रणाली में सभी इकाइयों का चयन इस प्रकार किया जाता है कि समग्र की प्रत्येक इकाई को निर्दर्श में शामिल होने का समान अवसर हो और समग्र के सभी संभावित संयोजन को शामिल होने के भी समान अवसर हो। इस प्रणाली में यह अनुमान लगाया जाता है कि चयन का सभी इकाई इकाइयां समग्र का पूर्ण प्रतिनिधित्व करती है। साधारण देव निदर्शन विधि को दो भागों में क्लासिफाई किया गया है। ए लॉटरी विधि, दूसरा टिपेट की संख्याओं द्वारा। साधारण देव निदर्शन विधि के गुण, merits of simple random sampling. पहला, पक्षपात रहित। दूसरा, समग्र का वास्तविक निदर्शन। तीसरा, निदर्शन विभवों की माप। चौथा, मितव्ययी। पांचवा, वैज्ञानिक पद्धति। साधारण देव निदर्शन विधि के दोष, demerits of simple random sampling. पहला, प्रतिनिधित्व का अभाव। दूसरा, छोटे क्षेत्र में अनुपयुक्त। तीसरा, विविधता वाले समंकों में अनुपयुक्त। ये डीमेरिट्स तीन हुए। अब दूसरा मेथड जो है स्ट्रैटिफाइड सैंपलिंग, स्तरित निदर्शन। यह विधि तब प्रयोग किया जाता है जब समग्र में विजातीयता होती है। इस विधि में पहले समग्र की इकाइयों को गुणों के आधार पर उपवर्गों में बांट लिया जाता है। प्रत्येक वर्ग को वर्ग या उपवर्ग की इकाइयों में सजातीयता रहती है।
तत्पश्चात समग्र के प्रत्येक सजातीय प्रणाली को अपनाकर निदर्शन चुन लेता है। उदाहरण के लिए स्तरित निदर्शन पद्धति को इस प्रकार स्पष्ट किया जा सकता है, हमें एक ग्राम का आर्थिक सर्वेक्षण करना है। ग्राम की जनसंख्या तीन हजार है, जिसमें से कार्यशील व्यक्ति एक हजार है। इन एक हजार व्यक्तियों से ही जानकारी प्राप्त की जा सकती है, अतः उन्हें ही समग्र मान लेते हैं। इसके मेरिट्स, पहला विश्वसनीय परिणाम, दूसरा विषमता में उपयोगी, तीसरा अधिक नियंत्रण, चौथा मितव्ययी। दोष डिमेरिट्स, पहला उचित प्रतिनिधित्व का अभाव, दूसरा खंड बनाने में कठिनाई, तीसरा भार देने में कठिनाई। अब निदर्शन विधि नंबर थ्री, व्यवस्थित या क्रमबद्ध निदर्शन, सिस्टमेटिक सैंपलिंग। इस रीति को अर्धदेव निदर्शन क्वासी रैंडम सैंपलिंग भी कहा जाता है। इस रीति के अनुसार समग्र के सभी इकाइयों को संख्यात्मक, वर्णात्मक तथा भौगोलिक आधार पर क्रमबद्ध किया जाता है। तत्पश्चात आवश्यकता अनुसार निर्देश इकाइयां चुन ली जाती है। इस विधि में केवल पहली निर्देश इकाई को देव के आधार पर छांटा जाता है, जबकि शेष इकाई एक निश्चित क्रम में अपने आप छंटती जाती है। उदाहरण के लिए यदि साठ छात्रों में से छह छात्रों का प्रतिदर्श चुनना है तो सबसे पहले उन्हें एक क्रम में विन्यासित कर देंगे। फिर प्रारंभ के दस छात्रों में से किसी एक का देव आधार पर चयन किया जाएगा और उसके आगे हर दसवें क्रम के छात्र को प्रतिदर्श में शामिल कर लिया जाएगा। जैसे यदि पहला प्रतिदर्श दसवां छात्र है, तब अगले प्रतिदर्श में बीसवें, तीसवें, चालीसवें, पचासवें तथा साठवें छात्र का चयन किया जाएगा।
अब इसके गुण, मेरिट्स। पहला, व्यवस्थित निदर्शन रीति देव निदर्शन या स्तरित निदर्शन की तुलना में अधिक सुविधाजनक है। दूसरा, इस रीति में परिणाम लगभग उतने ही शुद्ध होते हैं जितने की अन्य रीतियों द्वारा प्राप्त। तीसरा, इस रीति में समय तथा परिश्रम बहुत कम लगता है। डीमेरिट्स, दोष, निर्दर्श पक्षपात पूर्ण हो सकता है। यदि देव आधार पर प्रतिदर्शित इकाई में कोई सामयिक दोष हो। दूसरा, यह रीति उस अवस्था में अपनाई जा सकती है जहां पर इकाइयों की पूर्ण सूची उपलब्ध हो। ऐसा व्यवहार में बहुत कम होता है। तीसरा, समग्र का आकार अनंत होने की स्थिति में यह विधि अनुपयुक्त है। चौथा, निर्दर्श की यह रीति उचित यादृच्छिक निर्दर्श रीति नहीं है, क्योंकि प्रथम इकाई का चयन करने के बाद अन्य इकाई का चयन स्वतः एक ही निश्चित अंतराल के बाद हो जाता है। तो आज हम लोग निदर्शन विधि के पहले भाग में तीन मेथड्स पे डिस्कस किए। अगले वीडियो में निदर्शन विधि के दूसरे भाग की विधियों पे चर्चा करेंगे। Thank you.